In how many ways 10 different books can be placed in Almira so that two specific books first part is always occurred together and second part is never together तो अगर मैं first part को पहले solve करूँगा तो कैसे करेंगे C हमें कि वहने कि कोई दो specific books है वो क्या होंगे हमेशा together होंगे तो जैसे अगर A और B मेरी दो specific books हैं तो वो हमेशा एक साथ होंगी तो A और B को मैंने हमेशा के लिए एक साथ कर दिया means यह दोनों आसपास हैं तो एक box में बंद कर दिया और दोनों different है इसलिए A और B यूज़ किया है अब इसके अलावा मेरे पास में 8 different books और हैं ठीक है 8 different books और हैं तो indirectly in 8 different books और यह जो हमारे पास में 2 books का set है A, B को ले करके total कित्ती books assume कर सकता हूँ मैं यह 9 books की तरह हो जाएंगी जिसमें 1 हमारे पास में book है जिसमें 2 books combined है तो total in 9 books को मैं कित्ते ways में rearrange कर सकता हूँ 9 factorial ways में और हर way में हमारे पास में A, B क्या होंगी हमेशा साथ होंगी ठीक है अब लेकिन A और B यह दो different books हैं तो इन दोनों को आपस में कैसे rearrange कर सकता हूँ एक बार A, B और एक बार B है तो आज़ेगा into में 2 factorial तो आज़ेगा 9 factorial into 2 factorial अब हमारे पास में second part है कि never occur together तो never occur together का meaning है कि A और B कभी साथ नहीं आ सकती तो इसके लाबा हमारे पास में और कितनी books है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 इसका meaning यह है कि अगर A और B never occur together it means तो A और B के बीच में हमेशा at least एक book होगी ही होगी तो अब मैं क्या करता हूँ मैंने बोला कि let's say मैंने जो 8 books थी उन्हें put कर दिया है ना 8 books मैंने put कर दी तो अब बची भी 2 books हमारी A और B कैसे आ सकती है तो हमारे पास में places है यहां आ सकती है यहां आ सकती है यहां 5, 6, 7, 8 तो हमारे पास में total कितनी places है 8 places है जहां पर हम अपनी books को put कर सकते है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 9 places है अब इन 9 places में मैं कोई सी भी 2 places choose कर लेता हूँ जहां पर मैं A और B को put कर हुआ अच्छा और choose करने से benefit क्या होगा सी जैसे अगर मैंने 2 consecutive place भी choose करी तो at least 1 book तो हमारी बीच में होगी ही होगी और अगर मैंने distance पर करी तो एक से ज़्यादा भी हो सकती है तो 9 C 2 ways होगा जिसमें हमारी books साथ नहीं होगी अब बची भी 8 books को मैं कितने ways में rearrange कर सकता हूँ 8 factorial जो मैंने already put का रखी है तो कितने ways होगा मेरे पास में 9 C 2 into 8 factorial तो सबसे पहले इस question में मैंने क्या क्या है second part में मेरे पास जो बची भी 8 books थी उन्हें मैंने rearrange कर दिया put कर दिया है ना और कितने ways में rearrange कर सकता हूँ 8 factorial ways में अब बची भी 2 books को मुझे 7 में नहीं रखना तो जो इन books के बीच में spaces हैं और starting और end में place है प्सके और दो के सकति है झाल झाल